Hello student, welcome back to my channel Samrat Academy. तो दोस्तों 4 अप्रैल को आप लोगों का science का पेपर है। जैसा कि देख पा रहे हैं दो पेपर मेरे पास प्रीवियस ईयर पेपर का है और इसमें के क्वेश्चन जितना है तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि 20 या 30 नंबर के आपको प्रीवियस ईयर पेपर से आएगा, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो तीनों को मिलाकर, ठीक है। 20 नंबर तो कहीं नहीं गया है। जो मैं पहले जो जो क्वेश्चन बता रहा हूँ उसको तैयार कर लीजिए तुरंत। देखिए पहला प्रश्न दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है जो कि तैयार करके जाना आप लोगों को। वाष्पोत्सर्जन किसे कहते हैं और इसके महत्व को चित्र की सहायता से स्पष्ट कीजिए। 4 नंबर के लिए प्रश्न है, तो पहले आप लोगों को तैयार ही कर लेना है किसी कीमत पे, क्योंकि प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जरूर देखने को आपको 2022 बोर्ड एग्जाम में मिलेगा। इसके बाद है पीत रस क्या है, यह रस कहाँ स्रावित तथा एकत्र होता है, very very most important question. फिर आनुवंशिकता से आप क्या समझते हैं और इसके जन्मदाता कौन थे और इसकी विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आईएमपी है, इसको तैयार करके जाइएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनना तय है। ये सभी प्रश्न देख पा रहे हैं प्रीवियस ईयर पेपर से क्वेश्चन तीस नंबर कहीं नहीं गया, तीस नंबर तो पूछेगा ही पूछेगा, ठीक है। इसके बाद देखिए ये बहुत क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है कि परागण क्या है, यह कहाँ पाए जाते हैं, विभिन्न प्रकार के परागण का उल्लेख कीजिए। चार नंबर के लिए प्रश्न पूछे जाएंगे आप लोगों से, ठीक है। इसके बाद प्राकृतिक संस्थान से आप क्या समझते हैं, मानव समाज को होने वाले इसके लाभ संक्षिप्त उदाहरण से स्पष्ट कीजिए। ये आपका पर्यावरण चैप्टर से, क्योंकि पर्यावरण भी आप लोगों का ना, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो के बाद पर्यावरण भी है, उस चैप्टर से लिया गया है, ठीक है। या तो कह रहा है कि अगर ये नहीं आ रहा था कि दो पर टिप्पणी कीजिए। देखिए तीनों की चीज़ आपको आना चाहिए। मानव हृदय का नामांकित चित्र भी बनाना आना चाहिए आपको, ऊर्जा के पारंपरिक स्रोत क्या है ये भी जानना चाहिए, और खाद्य श्रृंखला क्या होता है, ठीक है। ये तीनों पोर्शन आपको तैयार होना चाहिए। तो यह दीर्घ उत्तरीय महत्वपूर्ण प्रश्न अभी मैं सबको डिस्कस करा रहा हूँ। तो चलिए इस आपके पेपर के दीर्घ उत्तरीय हो गया, अब इस पेपर के दीर्घ उत्तरीय चलिए नोट कीजिए, जो कि आपको याद करके जाना है। देखिए यहाँ से चार चार नंबर के लिए प्रश्न जो पहले उसको तैयार कर लेते हैं। ऐच्छिक तथा अनैच्छिक पेशियों में अंतर बताइए। देखिए यह नहीं पूछा जाएगा, इसको हटा दीजिए। सजीव तथा निर्जीव में अंतर, वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट। सजीव तथा निर्जीव में अंतर स्पष्ट कीजिए, पौधे सजीव क्यों होते हैं ये भी बताना है। इसके बाद कोशिकीय श्वसन द्वारा मोचित ऊर्जा किस अणु से संश्लेषण में प्रयुक्त होता है, इस अणु के, देखिए ये भी आप लोगों को क्वेश्चन याद नहीं करके जाना, ठीक है। जो बता रहा हूँ उसको ही, इसको भी याद कर मत जाइएगा, जो बता रहा हूँ उसी को हाँ ये याद करके जाइएगा। स्वपोषी पोषण से आप क्या समझते हैं, प्रकाश संश्लेषण में इसकी भूमिका बताइए। और एक ये आपका हार्मोन्स की परिभाषा आपको बताना है कि हार्मोन्स को परिभाषित कीजिए, और मधुमेह रोग किस हार्मोन्स के कम श्रावण से होता है, संबंधित हार्मोन्स के कार्य भी बताना है, ठीक है। और ये वाला दो पर्सन आपको जो कि साढ़े तीन तीन नंबर के लिए पूछता है कि निम्नलिखित पर टिप्पणी करना है कि आवृत बीजी पौधे में लैंगिक जनन और दूसरा मनुष्य में लिंग निर्धारण की प्रक्रिया क्या है, ये पोर्शन आपको तैयार करके जाना है। तो ये तो आपको लोग चार चार नंबर के लिए प्रश्न थे और ये आपके बायोलॉजी के थे, और दो दो नंबर में ये पूरा पोर्शन याद करके जाना। दो दो में जैसे जीवाश्म क्या है, ये तो या, ये तो आपको नॉर्मल क्वेश्चन याद होना ही चाहिए कि जीवाश्म किसे कहते हैं, जीवाश्म कितने पुराने हैं, इसका आकलन किस प्रकार करेंगे, डीएनए का पूरा नाम लिखिए, या प्रोटीन संश्लेषण कैसे करता है, यहाँ से जरूर क्वेश्चन बनेगा। देखिए पूर्ण रूप भवन का क्या तात्पर्य है, पूर्ण रूप भवन को एक उदाहरण से स्पष्ट करने जा उस स्पष्ट कीजिए, ठीक है। तो ये जो तीनों पोर्शन दिखाई दे रहे हैं तीनों मोस्ट इंपोर्टेंट है भाई, तीनों आपको तैयार करके ही आपको पहुंचना है एग्जाम में, ठीक है। और हालांकि ये तो बहुविकल्प बहुविकल्प भी तो याद कर लेंगे, जो मोस्ट इंपोर्टेंट वही बता रहा हूँ जो कि आपको याद है। देखिए फिर इसके बाद यहाँ पे आइए बायोलॉजी में, अरे बायोलॉजी कर रहा हूँ, केमिस्ट्री में, बायोलॉजी तो पोर्शन कंप्लीट। केमिस्ट्री में साबुनीकरण क्या है बताना है, योग अभिक्रिया किसे कहते हैं, सजातीय श्रेणी में इसके उपयोग बताइए। तीनों पोर्शन बहुत ज़्यादा आईएमपी, इसको जरूर से तैयार करके आप बोर्ड एग्जाम पहुंचना है। इसके बाद निम्नलिखित के एक रासायनिक गुणधर्म आपको बताना है कि एथिल एल्कोहल का रासायनिक समीकरण लिखना है, एसिटिक अम्ल का, प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक समीकरण लिखना है, ठीक है। इसके बाद देखिए ये वाला पोर्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि सोडियम क्लोराइड के जलीय विलयन में अगर विद्युत धारा प्रवाहित होने पर और विद्युत प्रवाहित होने का अगर विद्युत अपघटनीय विधि का वर्णन कीजिए और इस प्रक्रिया में बने मुख्य उत्पाद लिखिए और रासायनिक अभिक्रिया का समीकरण भी लिखना है तथा उपयोग में लाए गए उपकरण का नामांकित चित्र भी आपको बनाना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद मेथेन का निम्नलिखित पदार्थों अभिक्रिया का केवल समीकरण, मेथेन अगर इन सभी के साथ अभिक्रिया करेगा तो समीकरण लिखना है कि क्लोरीन के साथ अभिक्रिया करेगा तो क्या होगा, ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करेगा तो क्या होगा। इसके बाद देखिए आवश्यक समीकरण की सहायता से दर्शाइए कि आप कैसे प्राप्त करेंगे। देखिए धावन सोडा से बेकिंग सोडा कैसे प्राप्त करेंगे, सिर्फ आपको समीकरण लिखना है इसकी, और क्लोरीन गैस विरंजक चूर्ण कैसे प्राप्त करेंगे। ये जो पोर्शन आपको बता रहा हूँ ना, ये पोर्शन आपको रटे होने चाहिए, ठीक है, रट के ही आपको पहुंचना है। और ये वाला दोनों नियम, ये दोनों आपको आना चाहिए। संतृप्त तथा असंतृप्त हाइड्रोकार्बन में क्या अंतर है और संतृप्त तथा असंतृप्त हाइड्रोकार्बन का सामान्य सूत्र लिखिए, बहुत ज़्यादा आईएमपी है, ठीक है, मिल जाएगा आसान आराम से सोल्यूशन इसका मिल जाएगा तुरंत। आप पढ़ाया भी हूँ अरे तो बुक से अब विद्या क्वेश्चन से आपको मिल जाएगा। फिर कह रहा है कि डोबेराइन के त्रिक नियम पर संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए, उदाहरण द्वारा समझाना है, ठीक है। इसके बाद देखिए दो दो नंबर के प्रश्न है कि निस्तापन तथा वर्जन में क्या अंतर है, तो आपको आना ही चाहिए। गालक तथा धातुमल में क्या अंतर है, आना ही चाहिए, ठीक है, हालांकि बहुविकल्पीय प्रश्न है। इसके बाद हम लोग फिजिक्स की तरफ आ जाते हैं। फिजिक्स में देखिए एक सवाल है, बहुत इंपॉर्टेंट ये सवाल है कि दो ओम, तीन ओम तथा पाँच ओम के प्रतिरोधों को अगर श्रेणी क्रम में जोड़ा गया है और यदि संयोग के दोनों सिरों पर तीस वोल्ट की विभवांतर लगा हो तो प्रत्येक प्रतिरोध के सिरों के बीच विभवांतर ज्ञात कीजिए तथा तीन ओम प्रतिरोध के उत्पन्न ऊष्मीय गणना कीजिए। बहुत ज़्यादा आईएमपी प्रश्न है, ये प्रश्न आपको विद्युत चैप्टर से लिया गया है, तुरंत मिल जाएगा। विद्युत चैप्टर के न्यूमेरिकल में जाएंगे, चार नंबर के न्यूमेरिकल में जो पूछा जाता है तुरंत मिल जाएगा इसका सोल्यूशन। और ये वाला प्रश्न भाई तो बहुत इंपॉर्टेंट, ये तो मतलब कुछ कहिए मत, ये तो याद होना ही चाहिए कि नामांकित तारे खींचकर विद्युत जनित्र का सिद्धांत तथा कार्य विधि स्पष्ट कीजिए, इनमें ब्रूसो का क्या कार्य है, ये सभी मोस्ट इंपोर्टेंट करा चुका हूँ, एक बार फिर बता रहा हूँ प्रीवियस ईयर पेपर से कि इसको तैयार कर लीजिएगा, रिक्वेस्ट है आपसे। इसके बाद हम बात करें आगे तो यह सब प्रश्न, ये भी आपका न्यूमेरिकल है, बहुत ज़्यादा बहुत तगड़ा न्यूमेरिकल है, ये भी न्यूमेरिकल करा दिया हूँ आप लोगों को कि किसी विद्युत प्रेस में अधिकतम तापन दर के लिए अगर 840 वाट की दर से ऊर्जा मुक्त होती है तथा 360 वाट की दर से उस समय मुक्त होती है जब तापमान की दर निम्नवत होती है, कम होती है, यदि विद्युत आपूर्ति की वोल्टता अगर 220 वोल्ट है तो दोनों प्रकरणों में विद्युत धारा प्रतिरोध के मान परिकलित कीजिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये वाला पोर्शन तो भाई कुछ भी भूल जाएगा, इसको थोड़ी बोलना है कि दूरदृष्टि दोष क्या है, इसका क्या कारण है, इस दोष को निवारण करने की सचित वर्णन कीजिए। चार नंबर के लिए दूर और निकट दोनों याद कर लीजिएगा, या तो दूर पूछेगा तो निकट, लेकिन पूछेगा जरूर चार नंबर के लिए, ठीक है। चलिए इसके बाद ये वाला आप लोगों को न्यूमेरिकल मोस्ट इंपोर्टेंट है कि कोई दो सेंटीमीटर लंबा बीम अगर 10 सेंटीमीटर फोकस दूरी के किसी उत्तल लेंस के मुख्य अक्ष के लंबवत रखा है तो बिंब की लेंस से दूरी 15 सेंटीमीटर है, तो प्रतिबिंब की प्रकृति और स्थिति तथा आकार ज्ञात कीजिए। चार नंबर के लिए प्रश्न है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। आइए अभी देखिए पूरा न्यूमेरिकल आपको आना चाहिए कि तीन चार पच्चीस तथा सौ सेंटीमीटर फोकस दूरी के चार अगर उत्तल लेंस है तो खगोलीय दूरदर्शी के अभिदृश्यक तथा नेत्रिका के किस किस लेंस का उपयोग करने से अधिकतम आवर्धन क्षमता प्राप्त होगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। और ये वाला एक सरल सूक्ष्मदर्शी में प्रयुक्त लेंस की फोकस दूरी की गणना करना है, जिसकी आवर्धन क्षमता अगर ग्यारह है तो स्पष्ट दूरी की न्यूनतम पच्चीस सेंटीमीटर है, जिसकी आवर्धन क्षमता मतलब ग्यारह सेंटी ग्यारह है और स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी अगर पच्चीस सेंटीमीटर है तो आपको बताना लेंस की फोकस दूरी की गणना करना है। ये सभी न्यूमेरिकल मोस्ट इंपॉर्टेंट है, देखने को मिलेगा। एक उत्तल लेंस की फोकस दूरी बीस सेंटीमीटर, इस लेंस से कितनी दूरी पर कोई वस्तु रखी जाए जिससे कि उसका वस्तु से दो गुना बड़ा प्रतिबिंब बने, जबकि प्रतिबिंब क्या हो, वास्तविक हो। ठीक है, ये पूछा, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और यहाँ से आपका पोर्शन पूरा क्या हो गया, कंप्लीट। तो ये वाला तो पेपर कंप्लीट हो गया, और इसमें भी बायोलॉजी का हमने कंप्लीट कर रखा रखा है जो कि आपको तैयार करके जाना है। ठीक है, और ये दो दो नंबर के प्रश्न जो कि याद करके जाना है आपको, हालांकि करा भी दिया हूँ कि रंध्र क्या है, इसकी उपयोगिता स्पष्ट कीजिए। दंत क्षरण से आप क्या समझते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रतिवर्ती क्रिया से आप क्या समझते हैं, इस जरूर बीस या पच्चीस नंबर जरूर से पूछा जाएगा दोनों पेपर से, याद कर लीजिएगा। ठीक है, इसका नाम है कि चित्र बनाना है प्रतिवर्ती क्रिया का। इसके बाद ये तो बहुविकल्पीय है, बहुविकल्पीय छोड़िए। इसके बाद देखिए केमिस्ट्री में, केमिस्ट्री में देखिए ये पोर्शन आपको याद होना चाहिए जो सब है कि चांदी का एक तार सी यू एस ओ फोर के विलयन में डुबोया गया है तथा एक दूसरे बर्तन में एक तांबे का तार ए जी एन ओ थ्री के विलयन में डुबोया गया है। दोनों बर्तनों में होने वाली अभिक्रियाओं के कारण सही समझाइए। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और बताना है कि आयनिक यौगिकों का गलना कुछ क्यों होता है, अभी हमने बताया, इसको वीडियो बनाया था हमने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, उसमें यह सब क्वेश्चन इंक्लूड किया था कि आयनिक यौगिकों का गलना कुछ क्यों होता है। इसके बाद देखिए क्या होता है जब केवल रासायनिक समीकरण लिखना है, चार क्वेश्चन पूछेगा चार नंबर के, इसमें से चारों याद कर लीजिएगा, दो जरूर फंसेगा। एथे देखिए एथेनॉल को अगर अधिक के सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ अगर चार सौ तिरालीस केल्विन ताप पर अगर गर्म करेंगे तो क्या होगा। अगर एथेनोइक अम्ल सोडियम कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया करता है तो क्या होता है। अगर एथिल एसीटेट सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ अगर अभिक्रिया करेगा तो क्या होगा, और मीथेन का दहन होगा तो क्या होगा। ये चारों पोर्शन आपको आना चाहिए, केवल रासायनिक समीकरण लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए केमिस्ट्री वाला पोर्शन यहाँ पे कंप्लीट हुआ तो बहुविकल्पी है। फिजिक्स, देखिए केमिस्ट्री के ये वाला पोर्शन आपको आना चाहिए, जैसे बेकिंग सोडा बनाने की एक विधि तथा एक उपयोग लिखिए, तो ये प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जरूर देखने को आपको मिलेगा। बेकिंग सोडा बनाने की एक विधि तथा एक उपयोग लिखना है। और ये वाला देखिए साबुन की सफाई बहुत ज़्यादा, ये वाला तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सभी इंपॉर्टेंट है जो बता रहा हूँ इसको तैयार कर जाइएगा। साबुन की सफाई प्रक्रिया की क्रियाविधि समझाइए, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद करके जाना है। देखिए कह रहा है क्या होता है कि रासायनिक समीकरण लिखना है कि अगर जिंक चूर्ण को अगर तनु सल्फ्यूरिक अम्ल में मिलाया जाता है तो क्या होता है, अगर सोडियम ऑक्साइड को अगर जल में घोला जाता है तो क्या होगा, और धातु और अधातु में भौतिक गुणों के आधार पर अंतर स्पष्ट करना है कि धातु क्या अधातु। हमने एक अभी वीडियो जस्ट हाल ही में बनाया था, उसमें अभी हमने इन सभी क्वेश्चन को इंक्लूड किया था कि धातु और अधातु क्या होते हैं, ठीक है। और ये भी वाला बेकिंग सोडा बनाने की विधि, साबुन की सफाई प्रक्रिया भी हमने इंक्लूड किया था, ठीक है। ये तैयार करके जाना है। अब देखिए ये वाला पोर्शन तो आपको आना चाहिए, दुनिया को भूल जाइए, ये दोनों प्रश्नों को मत भूलिएगा, ये तो जरूर देखने को मिलेगा, वादा है, लिख लीजिए, अभी नोट कर लीजिए, नहीं आएगा तो फिर कहिएगा हमसे, ये दोनों में से जरूर एक आएगा। प्रत्यावर्ती धारा एवं दिष्ट धारा में अंतर लिखिए और एक प्रत्यावर्ती धारा जनित्र का सिद्धांत एवं कार्यविधि संक्षेप में समझाइए, आवश्यक चित्र भी बनाना है। या तो ये नहीं आ रहा तो ये बता दीजिए कि किसी चुंबकीय क्षेत्र में स्थित धारावाही चालक पर लगने वाले बल की दिशा ज्ञात करने के नियम लिखिए और चित्र की सहायता से एक विद्युत मोटर की कार्य विधि संक्षेप में समझाइए। सात नंबर के लिए तुरंत तैयार हो जाएगा, मोस्ट इंपोर्टेंट है। और इस तरह के प्रश्न एक तो बनना तय है कि आपके घर में अगर एक दशमलव पाँच किलोवाट का एक एयर कंडीशनर प्रतिदिन दस घंटे चलाया जाता है और प्रतिमाह अगर तीस दिन खर्च होने वाली विद्युत ऊर्जा का मूल्य ज्ञात करिए, अगर यदि प्रति यूनिट का मूल्य अगर सात रुपया अगर हो तो, ठीक है। प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मेरे प्यारे विद्यार्थियों, ठीक है। चलिए ये इसको तैयार करके जाना है। और देखिए ये वाला प्रश्न आपको तैयार होना चाहिए कि श्वेत प्रकाश का प्रिज्म द्वारा वर्ण विक्षेपण की घटना को समझे, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि श्वेत प्रकाश का प्रिज्म द्वारा वर्ण विक्षेपण की घटना को चित्र के द्वारा समझाना है और किस रंग की किरण सबसे अधिक विचलित होगी ये भी बताना है। फिर इसके बाद है कि एक अवतल दर्पण से फोकस तथा वक्रता केंद्र के बीच अगर हम किसी वस्तु प्रतिबिंब का किरण आरेख खींच के बताइए और प्रतिबिंब की प्रकृति तथा उसका आकार भी बताना है आप लोगों को, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर कह रहा है ये आपको न्यूमेरिकल, ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल है कि आपके घर में अगर विद्युत मीटर 250 वोल्ट और 20 एम्पियर लिखा है, अगर किसी विद्युत मोटर पर अगर 250 वोल्ट और 20 एम्पियर लिखा है तो आप इस मीटर से अपने घर में अधिकतम कितना विद्युत भार संचालित कर सकते हैं, उत्तर आपको किलोवाट में बताना है, याद रखिए। इसके बाद कोहरे के समय वाहनों में सोडियम प्रकाश को क्यों वांछित होता है, ठीक है। इसके बाद अगर देखिए ये वाला, ये वाला पोर्शन बहुत ही बहुत ज़्यादा तगड़ा है, बहुत बार एग्जाम में आ चुका है कि एक छात्र का कक्षा में श्यामपट्ट पर लिखे अक्षरों को ठीक से अगर नहीं देख पा रहा है तो उसके आंख में कौन सा दोष होगा और उसको कैसे दूर किया जा सकता है, ठीक है। तो मेरे प्यारे विद्यार्थी पूरा का पूरा पोर्शन हमें आप लोगों को बता दिया और ये दोनों जो पेपर था 2020 का अगर याद कर लेते हैं तो वादा है मेरा 20 या 25 नंबर कहीं नहीं गया है, पूरा मिलाकर आराम से 20-25 नंबर उठा ले आएंगे, बस इसको पूरा याद करके आप जाइएगा। तो मेरे प्यारे विद्यार्थी I hope आपको क्लियर हो गया होगा। वीडियो पसंद आई तो तुरंत लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मिलेंगे एक प्यारा से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।